खुलो फेंस एवरिवाइन सबको मैं सबसे पहले इक अपील करना चाहता हूं एक वीडियो वारेल हुआ है जो शेमफुल है दुखी है सबको दुख लग रहा है मुझे बहुत फोन आया है लेकिन मैं आपको एक अपील करना चाहता हूं और हाद जोर के अपील करना ठीक है उन्होंने मेरा पुतला जलाया, मेरे फोटो में थूका, उन्होंने गलत चीज किया, इसके लिए सब ने इसको कंडेम किया है, लेकिन मैं अपने तीप्रा मौथा के वर्कर्स को, मैं अपने वाई टीफ के वर्कर्स को, बुरुई बुमा बदल के वर्कर्स को, एंप् के खिलाफ है और इनको लगता है यह करने से तीप्रासा तीप्रासा से फाइट करेगा अगर आप गुसा होकर वाइलेंटली होकर रियाक करोगे तो वो लोग का मकसद पूरा हो जाएगा I am appealing to all of you all you may be anyone लेकिन ऐसे लोगों को रियाक करके इनको importance मत दो मैंने सबसे बात किया है मैं आज फिर से आपको अपील कर रहा हूं कि किसी और का पुतला ना जलाए किसी और के फोटो में ना थोके किसी और लीडर के उपर गाली या स्लोगन डियरिंग नहीं करे क्योंकि मैं आपको एक ही बात बोलना चाहरा हूं कि तिप्रा मौथा थांसा के लिए है यह लोग थांसा के खिलाफ है और अगर आज आप तिप्रासा बनके तिप्रासा ही के अगेंस्ट यह सब करेंगे तो मुझे शरम लगेगा तिप्रासा दोफा का नाम नीचे गिरेगा यह मैं लेकिन माई दियर तिप्रासा लोग मैं यहां में आपके लिए गाली सुनने के लिए तयार हूं आपके लिए मैं अपना जिंदगी का सैक्रिफाइस करने के लिए तयार हूं मैं पॉलिटिक्स में पोस्ट या पुजिशन कमाने के लिए नहीं आया हूं मैं राजदीती में इसके लिए आया क्योंकि हमारे तीप्रा साब को Constitution के अंदर एक solution मिलना चाहिए मैं इसके लिए आया हूँ मैं आपको कुछ देने आया हूँ कुछ लेने नहीं आया हूँ और ये लोग जो आये हैं जो ये कर रहे हैं थोड़ा सा पैसे के लिए थोड़ा सा पोस्ट के लिए अपना नाम भठाने के लिए ये लोग ये कर रहे हैं इनको आप importance मद दो I love all of you all और अगर आप मुझे सच में दिल से प्यार करते हैं तो आप वो कलती चीज नहीं करेंगे जो इन्हों नहीं किया है मैं आपके साथ हूँ आप एक रहिए 2023 में तीप्रा मुथा जीतेगा और जब हम जीतेंगे तब हम Government of India को एक ही बात बोलेंगे कि हमारा constitutional solution दीजे वरना हम किसी के साथ नहीं है हम अपने साथ अपने तीप्रासा के साथ अपने दौफा के साथ S.C. के साथ चाब्दान के साथ जो भी तौप्रा में वँचित है जो भी तौप्रा में जिसको opportunities नहीं मिला है हम उनके साथ है हम किसी के खिलाफ नहीं है हम कोई community के खिलाफ नहीं है कोई धर्म के खिलाफ नहीं है हम सिर्फ अपने लोगों को constitution empowerment देना चाहते है ये लोग नफरत के राजनिती करते हैं ये लोग गंदी राजनिती करते हैं इनके जैसे राजनिती हमको नहीं करना है मैं जानता हूं कि बहुत लोग गुसे हैं बहुत लोगों को अंदर नाराज़गी है लेकिन मैं प्लीज फिर से आपको हाथ जोग के अपील करता हूँ वो गलती मत करो जो इन्होंने किया है आप किसी का पुतला नहीं जलाओ आप किसी के अगे स्लोगन्स नहीं दो और किसी के फोटो में थुको मत उन्होंने ये गलती का काम किया है हमें काम नहीं करना चरी है I love all of you all and God bless ती प्रासा God bless ती प्रादपा ती प्रासा आई कलो थो I love all of you all हम्भाई